धर्म की हानी क्या है? कोई पापी व्यक्ति पाप करे उससे धर्म की हानी नहीं होती पर कोई सत्मार्ग पर चलने वाला, सही मार्ग पर चलने वाला गलत कर जैसे आपके गाउं में, आपके गाउं में, आपकी गली में, आपके महले में कोई बहुत अच्छी इस्त्री है, जो बड़ी पूजा करने वाली थी, बड़ी भजन करने वाली थी, बहुत सारा गाउं उस महिला को अच्छा कहता था, और वो इस्त्री पराय मर्द के संग यदी भाग जाए, तो लोगों की तो स्रध्धा ही उड़ जाती है, लोग क्या कह, अरे करती तो थी बड़ी पूजा, जाती तो थी बड़ा मंदिर, उसके काम करने से, उसके गलत काम करने से, पूरे समाज की स्रध्धा बिगड जाएगी, वो धर्म की हानी है, और आपके गाउं महले की कोई गलत महिला, जो बिल्कुल गलत अल्रेडी है, वो किसी के संग भाग जाए, तो आपके धर्म की हानी ना होगी, वह तो ऐसी थी ही, आपके गली महले का कोई पुरुष जो बड़ा धर्मात्मा है जिसे आप ताउ कहते हैं, चाचा कहते हैं, मौसा कहते हैं, मामा कहते हैं बड़ी स्रद्धा है, बड़ा अच्छा है, बड़े अच्छे विचार रखता है वो गलत करेगा तो आपकी सरद्धा तूट जाएगे आपको धर्म की हानी होगी क्योंकि आपकी सरद्धा थी इसलिए केवल अनिरुद्धाचार की जिम्मेदारी नहीं आप जितने लोग यहां बैठे हैं जितने लोग कछा सुन रहे हैं जो राम चरित मानस भगवद गीता में सरद्धा रखने वाले लोग हैं जो राम और कृष्ण में आस्था रखने वाले लोग हैं आप सबकी जिम्मेदारी है कि आप कभी ऐसा कोई काम ना करें कि आपके काम से समाज में गलत मैसे जाए धर्म की हानी हो आप राम के उपासक हैं आप कृष्ण के उपासक हैं क्यों? यदि ये राम राम जपने वाला लड़का गलत काम करेगा तो इसके दोस्त यार क्या बोलेंगे यार तू तो बड़ा राम राम जपता था और देख तूने गलत काम किया इसका मतलब उन लोगों की राम के प्रती स्रद्धा खतम हो जाएगे हाँ या ना आपकी गलती से आज समाज में क्या हुआ यही तो हुआ जिन साधू संतों में बड़ी आस्था थी लोगों की उन्होंने जब गलत किया तो उन्हें के गलत करने से लाखों नहीं करोडों लोगों की स्रद्धाएं समाप्त हो गई वो लोग भगवान से हट गए जबकि इसमें भगवान की क्या गलती है गलती तो व्यक्ती की थी ना पर गलती भले व्यक्ती करे पर बदनाम तो धर्म ही होता है ना बदनाम तो हानी तो धर्मकी ही होती है ना जब जब हो यह धर्मकी हानी इसलिए आप सब की हम सब की यह जिम्मेदारी है कि हम कभी ऐसा कोई काम ना करें जिस काम से हमारे धर्मकी हमारे धर्मकी हानी हो हम ऐसा काम करें कि हमारा धर्म और आकास की और उंचाईयों की तरफ बढ़े हमारे कारण हमारा धर्म और निखर करके आए आपके कारण आपका धर्म और लोगों के अंदर आस्था और श्रद्धा पैदा करे ये हम सबकी जिम्मेदारी इसलिए सुनो तुम शरावियों के पास बैठा भी मत करो तुम गंजेडियों के पास जुवाणियों के पास बैठा भी मत करो तुम सत्संगी हो तुम ब्रंदा बनाए तुमने भागवस सुनी और जाकर के तुम भले जुवा ना खेलो पर जुवाणियों के पास बैठ जाओ तो देखने वाले को गलत प्रभाव पड़ेगा वाह ये तो भागवस सुनने गए छे और भागवस सुनके बैठे कहां है जो वडियों के पाँ भले आप नहीं खेल रहे हैं माइने रखता है आप बलातकार कोई लड़का बलातकार कर रहा है और कोई दूसरा लड़का केवल खड़ा है वो उसने बलातकार नहीं किया उसने कुछ भी नहीं किया असपर्स नहीं किया लेकिन चूकी खड़ा था तो आप राधी वो भी कहलाएगा के नहीं उत्तर दो पुलिस पकड़ के ले जाएगी केस चलेगा के नहीं मतलब गलत करना तो गलत है गलत के आस पास खड़े होना भी गलत है इसलिए कहते हैं गलत संगती से बचो गलत संगती से बचो खड़े भी हो जाओगे आज अनिर्धाचार जाए और शराब की दुकान में केबल खड़ा हो जाए मैं शराब ना खरीदूं ना पिऊं केबल खड़ा हो जाओं तो देखने वाले लोग कहेंगे कि महराज जी खड़े हैं इसकार्थ लोग यही निकालेंगे कि भाई आप पीते होंगे तब तो वहाँ खड़े हों मतलब आपके खड़े होने मात्र से प्रभाव पड़ा की नहीं बोलो हाँ इसलिए इसलिए कहा कैकई माता की बुध्धी मंचरा ने पल भर में बिगाड़ दी पल भर में बिगाड़ दी और मंचरा कैकई कैकई वो मा जिनहोंने राम को अपना दूध पिलाया है कैकई तो वो माता है जिनहोंने राम को अपना दूध पिलाया गोद में रखा भरत को गोद में रखा दूध पिलाया राम को दूध पिलाने वाली मातागी यदि कुसंग से बुध्धी भरष्ट हो गई तो हमारी तुमारी कुसंग से बुध्धी भरष्ट हो जाएगी इसमें कोई आश्यर नहीं है कोना कुसंगती पाय नसाही कुसंग पाकर कौन नहीं बिगडा नाम बता लोहे का टुकड़ा पाने में डूब जाता है पर वही लोहे का टुकड़ा नाम की संगत कर ले तो पार हो जाता है और पार लगा देता है बस मेरी मा अपने बच्चों को संसार की कुसंगती से हटा कर सतसंग से कथाओं से जोड देना तो वो स्वयम भी पार होंगे औरों को भी पार लगाएंगे सत्संग की नौका से जुडियेगा वरना दूबने की स्थिती तो समाज में दिखे ही रही है संगत से गुण आत हैं, संगत से गुण जाएं लोहा जड़ा जहाज मैं, पानी मैं उतराएं आजकल के बच्चे बात समझते नहीं है आजकल के बच्चे बड़े होश्यार हो गए है उन्हें अच्छी बातें बताओ तो उन्हें गलत लगती है उन्हें जो गलत बातें बोल रहे हैं, वो गलत बातें उन्हें अच्छी लगती है क्या करET और समाज में गलत बातें बताने वाले बहुत है मा कहती है बेटा बीडी ना पीना बाप कहता है बेटा शराब ना पीना तो बेटे को माबाप दुश्मन से दिखते हैं और उसी को उसके दोस्त कहते हैं बेटा चल आज एक पैक मारेंगे आज ये वाली शिगरेट पीएंगे तो शिगरेट पीने वाले पिलाने वाले उसे बहुत अच्छे लगते हैं यार तुम बहुत अच्छे दोस्त हो देखो कितना खयाल रखते हो शराव लेकर आए हो तो शराव लेकर जो आता है वो उसे बहुत अच्छा लगता है और जो माबाप कहते हैं कि बेटा शराब ना पीना तो वो माबाप बच्चे को दुस्मन लगने लग जाते तुम तो हमारे दुस्मन हो तुम तो हमारी स्वतंतरता छीन रहे हो तुम तो हमारी आजादी पर प्रहार कर रहे हो वो अपना दुश्मन माल लेते हैं, हाँ याना, हर बात पर माव आप रोका-रोकी, टोका-टोकी करते हैं, बेटा है सा नहीं, बेटा है, तो बच्चों को लगता है कि यह तो हमारी स्वतंत्रता पर प्रहार किया जा रहा है, आजकल तो My Life, My Choice चल रहा है मेरी जिंदगी, मेरा आपका कोई इंटरफियर नहीं है स्वतंत्र ता आज के लोग, आज के बच्चे क्या होना चाहते हैं स्वतंत्र, किसी का इंटरफियर ना हो मेरी Life, मेरी च्वाइस My Life, My Choice हमारे को टोका टोकी मत करो रोका रोकी मत करो सनाव यह बच्चों को समझाओ प्यार से मेरी एक बात समझा दो के बेटा स्वतंत्र ता अच्छा बताओ स्वतंत्र होना अच्छा है कि बुरा है बोलो कितने लोग स्वतंत्र होना चाहते हैं हाथ उठाके बताओ कितने लोग स्वतंत्र होना चाहते हैं अपनी मा, अपने बाप की रोका-रोकी टोका-टोकी से सबसे ज़्यादा हाथ किसे ने उढ़ाए बता है आज के लड़का-लड़कियों ने ये स्वतंत्र होना चाहते हैं इनैं बिल्गल बसंद नहीं हमाव आपकी रोका-रोकी, टोका-टोकी अब इनसे एक सवाल करो कि बेटा, स्वतंत्र यदि आप होना चाहते हैं तो फिर एक सवाल है बताओ, राम स्वतंत्र है कि रावड स्वतंत्र है उत्तर दो स्वतंत्र कौन है बेटा राम या रावड जोर से क्या राम स्वतंत्र है स्वतंत्र तो रावड था जो किसी भी महिला को उठा कर ले आता था उसके साथ दुराचार करने की रावड और अन्य महिलाओं के साथ कोशिश भी की होगी माता सीता को ही चुराया है रावण ऐसा नहीं माता सीता के पहली भी हज्जारों महिलाओं को वो अपहरण कर चुका था तो स्वतंत्र यदी आप हैं तो स्वतंत्रता आपकी आपको रावण बना देगी जबकि राम स्वतंत्र नहीं थे राम मर्यादा के बंधन में थे, मर्यादा की वेडियों में थे मेरे नौजवान दोस्तो, आपकी स्वतंत्र ता, आपको रावड बना देगी लिख लेना इसलिए कभी अपने आपको स्वतंत्र मत छोड़ियेगा आप सदा मर्यादा की लक्षमन रेखा के भीतर रहिएगा संसकारों की रेखा के अंदर रहिएगा आपकी स्वतंत्रता अरे पतंग जब तक धागे से जुड़ी होती है आकास में पूछाईयों तक पहुंचती है और वह धागे की स्वतंत्रता से जब धागे से कट जाती है और स्वतंत्र हो जाती है तो हिचकोले खाते हुए पतंग नीचे आ जाती है जो स्वतंत्र हो गया वो पतंग की तरह नीचे गिर जाएगा जो स्वतंत्र हो गया वो रावड की तरह होगा और जो मर्यादा में होगा वह राम की तरह होगा अच्छा स्वतंत्र कौन था माता सीता या सूप नखा बोलो कौन स्वतंत्र है जो इस्त्री स्वतंत्र होगी वह सूप नखा हो जाएगी मर्यादा के बंधन में तो माता सीता है इसलिए जो नारी मर्यादा के बंधन में रहेगी वो सीता होगी जो मर्यादा की रेखा में रहेगी वो सीता होगी और जो स्वतंत्र होगी वह सूप नखा हो जाएगी इसलिए आप बताओ बच्चों को कि स्वतंत्रता का मतलब क्या है और बंधन का मतलब क्या है स्वतंत्रता मैं स्वतंत्र होना नहीं चाहता मुझे बंधन में रहना अच्छा लगता है सामाजिक दवाओ माता पिता का दवाओ सोचिए कि जिसकी उपर समाज का कोई दवाब ना होगा माता पिता का दवाब ना होगा वो संतान कैसे होगी वो संतान कैसे होगी वो लोग कैसे होगे आप लोग यदि आज अच्छे हैं तो कहीं न कहीं समाज के दवाब के कारण समाज की मर्यादा के कारण आप अच्छे हैं वरना आप कबके रास्ता भटक चुके होते कोई भय ना होता तो कोई समाजिक कोई पारिवारिक दवाव ना होता तो इसलिए आपको अच्छा बनाने के लिए समाज का परिवार का दवाव चाहिए जरूरी है